जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका self study classes Vishwamit Jain YouTube channel में। सो साथियों, आज की क्लास स्टार्ट हो चुकी है और रोज रात्रि नौ बजे अपनी ये क्लास चलती है, है ना। हिंदी साहित्य की दोस्तों आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर के आए हैं, क्योंकि आज हम दोस्तों अपनी नई सीरीज को स्टार्ट करने वाले हैं और बिल्कुल शुरुआत से स्टार्ट करेंगे, है ना। और यहाँ पर आपको क्या करना है, सबसे पहले self study classes app download करना है, ठीक है। अगर दोस्तों आप कोर्स में ज्वाइन होना चाहते हैं, कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं, तो सबसे पहले आपको Self Study Classes ऐप को डाउनलोड करना है, ठीक है। और जैसे ही आप ऐप को डाउनलोड कर लेते हो तो वहाँ पर दोस्तों आपको ये टेस्ट प्रतियोगिता भी आपको देनी है। 10 तारीख को टेस्ट प्रतियोगिता है अपनी, 10 फरवरी को, ठीक है। तो इस टेस्ट प्रतियोगिता के लिए देने के लिए Self Study Classes ऐप आपको डाउनलोड करना है, क्योंकि ये प्रतियोगिता Self Study Classes ऐप पर ही होगी। जैसे दोस्तों ऑनलाइन पेपर होता है, जैसे आप नेट का पेपर आपने दिया होगा, ऑनलाइन पेपर होता है, ऐसी ही अपनी ये टेस्ट प्रतियोगिता होती है, जिसमें आपको अपने नंबर भी पता चलते हैं, सॉल्यूशन भी आपको पता चलता है कि आपने क्या उत्तर लगाया, इसका क्या उत्तर होना चाहिए, वो सारी चीज़ें यहाँ पर पता चलती हैं। तो इस प्रतियोगिता में जरूर आपको भाग लेना है। 50 प्रश्न होंगे और दोस्तों आपका टारगेट रहेगा कि 40 प्रश्न को आपको सही बताना है, ठीक है। तो ये 10 तारीख को टेस्ट प्रतियोगिता में शामिल जरूर होएं। और दोस्तों ये Self Study Classes जो ऐप है ये आपको डाउनलोड जरूर करना है। और जिन भी साथियों को एडमिशन लेना है तो हिंदी साहित्य के कोर्स में, हिंदी साहित्य टेस्ट सीरीज में एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर स्टार्ट करेंगे आज का ये सेशन। सबसे पहला जो आज का प्रश्न है अपना कि सहजयान के प्रवर्तक कौन है। आज दोस्तों हम बिल्कुल पूरा आदिकाल से स्टार्ट करने वाले हैं। सहजयान के प्रवर्तक कौन है ये आपको बताना है देशराज जी, है ना, जल्दी से बताना है, सॉरी धनराज जी। आदिकाल, आदिकाल में हम बिल्कुल शुरुआत से, अब कोई भी मिस नहीं करेगा, है ना। और दोस्तों ये जो सीरीज अपनी चल रही है इसको किसी को मिस नहीं करना है। अब आदिकाल से स्टार्ट हो रहा है आपका सहजयान के प्रवर्तक आपको चयन करना है। तो उत्तर सभी लोग बताएंगे कि सहजयान के प्रवर्तक कौन माने जाते हैं, सरहपा, लुईपा, सबरपा या फिर कंडपा, कौन माने जाते हैं दोस्तों, है ना। तो आपने सभी लोगों ने उत्तर बताया है, अधिकांश लोग बता रहे हैं कि सर सहजयान के जो प्रवर्तक हैं वो प्रवर्तक माने जाते हैं दोस्तों कौन, सरहपा, है ना। बौद्ध धर्म की सहजयान अथवा वज्रयान शाखा से संबंधित चौरासी सिद्धों में प्रथम सिद्ध कवि सरहपा को सहजयान का प्रवर्तक कहा जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक चीज याद रख लेनी सबसे पहले तो कि सरहपा चौरासी सिद्धों में से एक हैं। सिद्धों की संख्या कितनी है? तो आपको बताना है कितनी है, चौरासी। ठीक है, सिद्धों की संख्या कितनी है? चौरासी है। और दोस्तों सरहपा कौन सी सदी के थे? आठवीं सदी। एक कई बार पूछा गया कि सरहपा कौन सी सदी के माने जाते हैं, आठवीं सदी के। और बौद्ध धर्म की जो सहजयान या फिर वज्रयान शाखा दोस्तों है ना, वज्रयान शाखा थी, ये संबंधित चौरासी सिद्ध सिद्ध जो हुए हैं, चौरासी सिद्ध जो हुए हैं, है ना, इनको हमें याद रख लेना है। ठीक है, इन सभी को याद रख लेना। और दोस्तों बात करें सरहपा की, तो सरहपा को हिंदी का प्रथम कवि माना है। किसने माना हिंदी का प्रथम कवि? राहुल सांकृत्यायन ने। ठीक है, तो ये भी आपको याद रख लेना है। ठीक है, अब दोस्तों आगे पढ़ते हैं, यहां पर आते हैं कि संदेश रासक, संदेश रासक के रचयिता कौन माने जाते हैं। संदेश रासक के रचयिता आपको चयन करना है, अमीर खुसरो, अब्दुल रहमान, लक्ष्मीधर या फिर हेमचंद्र माने जाते हैं। इन प्रश्नों को आपको बहुत अच्छे से क्लियर करना है। ये प्रश्न दोस्तों ओल्ड पेपर से हैं, ये प्रश्न पूछे गए हैं, है ना। तो संदेश रासक के रचयिता कौन माने जाते हैं, ये आपको यहां पर चयन करना, अमीर खुसरो, लक्ष्मीधर, अब्दुल रहमान या फिर हेमचंद्र। तो उत्तर सभी लोग फटाफट से बताते जाएं और लाइक जरूर करना है। और दोस्तों जिन्होंने ऐप को डाउनलोड नहीं किया है वो ऐप जरूर डाउनलोड कर लेंगे। ऐप अगर आप डाउनलोड कर लेते हैं तो वहां पर आपको बहुत ही बढ़िया कोर्स दोस्तों बनाया गया है, tgt PGT के लिए, मास्टर कैडर के लिए, बहुत सारे एग्जाम एचपी टेट के लिए कोर्स बनाया गया। हिंदी साहित्य का बहुत ही व्यवस्थित कोर्स है, है ना, उसको आप दोस्तों परचेस कर सकते हैं, एडमिशन ले सकते हैं। बात आती है दोस्तों संदेश रासक की, ठीक है, तो संदेश रासक के रचयिता कौन है? आपने बिल्कुल सही उत्तर बताया, अब्दुल रहमान। अब्दुल रहमान आपने बिल्कुल सही बताया दोस्तों, है ना। अमीर खुसरो को आप जानते हैं कि ये आदिकाल के अंतिम दोस्तों, अंतिम काल के माने जाते हैं, आदिकाल के अंतिम कवि माने जाते हैं, है ना। तो अमीर खुसरो के बारे में आपको पता चल गया। अब्दुल रहमान तो आपको पता ही चल गया, ठीक है। अपभ्रंश भाषा के समर्थ कवि अब्दुल रहमान ने संदेश रासक नामक हिंदी ग्रंथ की रचना की, ठीक है। और संदेश रासक क्या है दोस्तों? एक खंड काव्य है, ये भी आपको याद रख लेना, जिसमें विक्रमपुर की एक वियोगिनी की विरह कथा वर्णित है, है ना। और खड़ी बोली के प्रथम कवि अमीर खुसरो माने जाते हैं, ये भी आपको याद रख लेना। और अमीर खुसरो का असली नाम क्या था? तो इनका नाम था अबुल हसन, ठीक है। और खालिक बारी और दोस्तों चार दरवेश गजल आदि की रचना इन्होंने की है। किसने? ये अमीर खुसरो का दोस्तों वास्तविक नाम कई बार पूछा गया है, है ना। तो कई बार पूछे गए अमीर खुसरो, अमीर खुसरो आपका बिल्कुल सही हो जाएगा।
और अमीर खुसरो दोस्तों इनका नाम है अब्दुल हसन या अबुल हसन बोला जाता है, तो इनको याद रखेंगे। और यहाँ पर दोस्तों अब्दुल रहमान आपका हो जाए हो जाएगा संदेश रासक के रचयिता अब्दुल रहमान। और दोस्तों अब्दुल रहमान ये क्या है? खंड काव्य है। और दोस्तों इसे आदिकाल का मेघदूत भी कहा जाता है। ऐसा क्वेश्चन आता है कि आदिकाल का मेघदूत किसे कहा जाता है, तो आदिकाल का मेघदूत कहा जाता है दोस्तों संदेश रासक को, ठीक है, इनको याद रखेंगे। अब अगला क्वेश्चन आपको चयन करना है यहाँ पर कि विद्यापति की कौन सी रचना अभी तक संपादित होकर प्रकाशित नहीं हुई है, यानी कि तीन का उत्तर वो कौन सी रचना है दोस्तों विद्यापति की। विद्यापति के हम क्या पढ़ते हैं दोस्तों, है ना, अबुल हसन, अब्दुल हसन, इतना ज्यादा प्रदीप यादव जी, अबुल हसन मैंने उसको बताया ना कि अबुल हसन या अब्दुल हसन, है ना, ये रहता है, ठीक है। तो यहां पर विद्यापति की कौन सी रचना अभी तक संपादित होकर प्रकाशित नहीं हुई? कीर्तिलता, कीर्ति पताका, पदावली या इनमें से कोई नहीं, है ना। तो यहां पर अपन ने कई बार पढ़ा है कि सर विद्यापति जी ने विद्यापति जी ने ये सोलह ग्रंथ, कितने ग्रंथ लिखे? सोलह ग्रंथ लिखे, जिनमें से अपन ने पढ़े कि तेरह संस्कृत में लिख दिए, दो अवहट्ट में लिख दिए, एक इन्होंने मैथिली में लिखा। दो अवहट्ट की रचनाएं कौन कौन सी हैं इनकी, तो आपको बिल्कुल सही बताना कि दो जो हैं इनकी अवहट्ट की रचना है, कीर्तिलता और कीर्ति पताका, और पदावली इनकी दोस्तों मैथिली की रचना है और प्रकाशित नहीं हुई है, संपादित होकर प्रकाशित नहीं हुई है, तो वो नहीं हुई है कौन सी? कीर्ति पताका, ठीक है। तो कीर्ति पताका में आपने बिल्कुल सही टिक किया है और उत्तर बी की तरफ चला जाता है, ठीक है। UP TGT 2003 और 2000 PGT में ये पूछा गया क्वेश्चन है। हिंदी साहित्य के आदिकाल के श्रृंगारी कवि तथा मैथिल कोकिल, कवि शेखर, अभिनय जयदेव जैसे उपनामों से अभिहित किए जाने वाले विद्यापति ने कीर्तिलता और कीर्ति पताका एवं पदावली नामक काव्य ग्रंथों की रचना की। अब दोस्तों यहां पर एक क्वेश्चन बनता है कि मैथिल कोकिल किसे कहा जाता, तो आपका उत्तर हो जाता विद्यापति। फिर पूछा जाता कवि शेखर किसे कहा जाता, विद्यापति। अभिनय जयदेव किसे कहा जाता, विद्यापति, है ना। तो इनको आपको याद रख लेना दोस्तों। ये आश्रयदाता कीर्ति सिंह, कीर्ति सिंह शिव सिंह की वीरता को इन्होंने वर्णित किया है कीर्ति पताका में, तो इनको याद रख लेना दोस्तों। इन सभी रचनाओं को हमें याद रखना है, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं, इसी प्रकार से अपना जो क्वेश्चन है, अपना जो सेशन है, इसी प्रकार से चलेगा, है ना। अब दोस्तों आगे का अपना जो एक ग्रंथ है वो ग्रंथ तो आपको स्पष्ट दिख रहा है कि आत्मबोध किसकी रचना है। हालांकि दोस्तों यहाँ पर आत्मबोध के जो आपसे रचनाकार पूछा गया तो आत्मबोध के रचनाकार गोरखनाथ हैं, ये आपको याद रख लेना, ये क्वेश्चन पूछा गया है। आत्मबोध, आत्मबोध के रचनाकार कौन माने जाते हैं? गोरखनाथ, ठीक है। गोरखनाथ यानी कि बी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, इसको याद रखेंगे। और दोस्तों यहां पर आ जाते हैं कि आत्मबोध नामक ग्रंथ की रचना नाथ संप्रदाय, नाथ संप्रदाय के प्रवर्तक गोरखनाथ ने की थी। और गोरखनाथ की अन्य रचनाओं में गुरु महिमा, इंद्रिय निग्रह, प्राण साधना, वैराग्य, कुंडलिनी जागरण एवं शून्य समाधि प्रमुख मानी जाती हैं दोस्तों। और पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल ने, पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल ने गोरखनाथ की रचनाओं का संकलन गोरखबानी नाम से किया। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया साथियों, है ना, कि गोरखबानी नाम से गोरखनाथ की, है ना, गोरखबानी नाम से गोरखनाथ की रचनाओं का संकलन दोस्तों किसने किया, ये क्वेश्चन भी पूछा गया। पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल ने गोरखबानी नाम से दोस्तों गोरखनाथ की रचनाओं का संकलन किया। इसको आपको याद रख लेना, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न यहां से बनता है, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन है कि माधव हम हरिनाम निराशा, एक का, एक काव्य पंक्ति किस कवि की मानी जाती है, ये हमें बताना है। तो पांच का उत्तर माधव हम हरि हम परिणाम निराशा, परिणाम निराशा, सॉरी हरिनाम नहीं, परिणाम निराशा। तो परिणाम निराशा ये पंक्ति किस कवि की है? सूरदास, सुंदरदास की, विद्यापति की, सूरदास या फिर रस खान की, ये हमें बताना है, ठीक है। उत्तर क्या हो जाएगा यहां पर? माधव हम परिणाम निराशा, माधव हम परिणाम निराशा के यह काव्य पंक्ति किस लेखक की है? तो उत्तर हमारा यहां पर चला जाता है दोस्तों विद्यापति। विद्यापति ये बिल्कुल सही आंसर है, बी नंबर आपका सही हो जाएगा, है ना। माधव हम परिणाम निराशा विद्यापति, बोले माधव हम विद्या के परिणाम से निराश हैं, विद्या के परिणाम से निराश हैं, तो विद्या के तो विद्यापति, विद्या के तो विद्यापति, इनको याद रखेंगे। माधव हम परिणाम निराशा काव्य पंक्ति आदिकालीन कवि विद्यापति की है, है ना। और विद्यापति बिहार प्रांत के जो है दरभंगा जिले के बिपसी नामक गांव के निवासी थे और इनके गुरु का नाम था दोस्तों पंडित हरि मिश्र। इनके गुरु का नाम क्या था? पंडित हरि मिश्र। और इनके द्वारा रचित ग्रंथ है कीर्ति लता, कीर्ति पताका, है ना। इनको याद रख लेना, ये अवहट्ट में है, पदावली मैथिली में है और बच्चन सिंह ने इन्हें जातीय कवि कहा। एक क्वेश्चन कई बार पूछा गया कि दोस्तों बच्चन सिंह ने किस कवि को जातीय कवि कहा, तो बच्चन सिंह ने विद्यापति को जातीय कवि कहा, ये भी आपको याद रख लेना, बच्चन सिंह ने जातीय कवि कहा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अगला आपको बताना है, सभी लोग बताएंगे, बौद्ध गान, बौद्ध गान और दूहा का संपादन किसने किया? प्रश्न क्रमांक आपका छह है और बौद्ध गान और दूहा का संपादन किसने किया ये हमें यहां पर बताना है। तो यहां पर आपका सीधा सा आंसर चला जाता है, बौद्ध गान और दोहा का जो संपादन किया था वो किया था हरप्रसाद शास्त्री ने। किसने किया था बौद्ध गान और दोहा का संपादन? हरप्रसाद शास्त्री ने किया था।
उत्तर आपका डी की तरफ जाता है, डी नंबर आपका सही हो जाता है, है ना। और यहां पर देखो दोस्तों हरप्रसाद शास्त्री इसके संपादक थे, है ना। तो ये बौद्ध गान और दोहा याद हो जाएगा। और दोहा कोश के संपादक प्रबोध चंद्र बागची थे, है ना। काव्यधारा दोस्तों के संपादक राहुल सांकृत्यायन थे। तो इनको हमें याद रख लेना थोड़ा थोड़ा सा। फिर अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, अगला क्वेश्चन है दोस्तों अपना कि सिद्ध कवियों द्वारा प्रयुक्त भाषा को कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है? सिद्ध कवियों द्वारा प्रयुक्त भाषा को क्या कहा जाता है? डिंगल, अपभ्रंश, अवहट्ट या फिर संध्या कहा जाता है। क्या कहा जाता है? प्रश्न क्रमांक सात में सिद्ध कवियों द्वारा प्रयुक्त भाषा को बताना है। सभी लोग लाइक जरूर कर देना। और दोस्तों जिन भी साथियों को कोर्स में एडमिशन लेना है वो कोर्स में एडमिशन लेकर के विस्तृत अध्ययन भी कर सकते हैं। और सिद्ध कवियों द्वारा प्रयुक्त भाषा को क्या कहा जाता है, तो लगभग सभी को पता है दोस्तों। यहां पर संध्या भी आता है और कई विद्वानों ने इसे संधा भी कहा है, है ना। इस प्रकार से संधा भी कहा है। तो कभी ऑप्शन में अगर संधा आ जाए, है ना, तो इसको भी आपको अगर संध्या ना आए या संधा आ जाए तो संधा भी लगा देना है, ठीक है। तो संध्या आपका यहाँ पर डी नंबर जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। बौद्ध धर्म की वज्रयान या सहजयान शाखा का प्रचार करने वाले सिद्ध कवियों में संध्या भाषा शैली का प्रयोग अपनी रचनाओं में किया। और संध्या भाषा वस्तुतः है अंतः साधनात्मक अनुभूतियों का संकेत करने वाली भाषा है, इसलिए अर्थ खुलने पर ही समझ में आती है। इसी भाषा का प्रयोग नाथ योगियों ने भी किया और कबीर आदि संतों की इसी भाषा शैली को उलटबासी कहा गया, ठीक है। और राहुल सांकृत्यायन ने चौरासी सिद्ध कवियों में सरहपा को हिंदी का प्रथम कवि माना। ये भी कई बार पूछा गया। सरहपाकृत दोहा कोश तथा सबरपाकृत चर्यापद सिद्ध साहित्य की प्रमुख रचनाएं हैं। अब यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है कि दोहा कोश के रचनाकार कौन है, आप बताओगे सरहपा, है ना। चर्यापद के रचनाकार कौन है, आप बताओगे सरहपा, ये सबरपा, ठीक है। ये आपको याद रख लेना। सिद्धों की संख्या कितनी है, आप बताओगे चौरासी, इनको हमें याद रखना, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, अगले क्वेश्चन को आपको बताना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है दोस्तों कि निम्न में से किस रासो काव्य का मूल वर्ण विषय वीर रसना होकर श्रृंगार रस है? तो किसका? चार विकल्प हैं, चार में से हमें चयन करना है कि किस रासो काव्य का मूल वर्ण विषय, मूल वर्ण विषय वीर रसना होकर श्रृंगार रस है। सभी लोग चयन करेंगे। खुमान रासो का है, बीसलदेव रासो का है, पृथ्वीराज रासो का है, या फिर दोस्तों उत्तर बताना है बीसलदेव रासो या फिर परमाल रासो, है ना। तो ये जल्दी से बताओ उत्तर क्या हो जाएगा प्रश्न क्रमांक आठ का। और आठ का जो उत्तर हो जाएगा कि किस रासो काव्य का मूल वर्ण विषय वीर रसना होकर श्रृंगार रस है। तो सभी लोगों ने पता पढ़ा है कि सर जो अपने अजमेर के शासक से संबंधित रचना मानी जाती है वो बीसल देव रासो मानी जाती है। और बीसल देव रासो के जो लेखक माने जाते हैं दोस्तों, जो कवि माने जाते हैं बीसल देव रासो के, वो नरपति नाल माने जाते हैं, है ना। और ये दोस्तों रासो काव्य का जो मूल विषय है वो वीर रचना होकर इसका जो मूल विषय माना जाता है वो माना जाता है श्रृंगार। श्रृंगार यानी कि उत्तर आपका सी की तरफ चला जाता है, सी नंबर आपका सही उत्तर हो जाता है, ठीक है। फिर दोस्तों आगे बढ़ते हैं, आगे क्वेश्चन, आगे वाले क्वेश्चन को देखते हैं। आगे वाले क्वेश्चन में यहाँ पर सबसे पहले तो ये चीज आपको याद रखनी है कि दोस्तों नरपति नालकृत बीसल देव रासो मूलतः एक मुक्तक गेय काव्य है और बीसल देव रासो आदिकालीन रासो काव्य परंपरा की श्रृंगारिक रचना है, इसको याद रख लेना। भोज परमार की पुत्री राजमती एवं अजमेर के चौहान राजा बीसल देव तृतीय के विवाह वियोग एवं पुनर्मिलन मिलन की कथा जो है इसमें वर्णित है, किसमें? बीसल देव रासो में। ये भी आपको याद रख लेना। और इसके रचनाकार कौन है दोस्तों? नरपति नाल, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, आलाखंड का दूसरा नाम क्या है? प्रश्न क्रमांक नौ, आलाखंड का दूसरा नाम क्या है? नौ का उत्तर सभी को चयन करना है। क्या हो जाएगा राइट आंसर? आलाखंड का दूसरा नाम खुमाण रासो, परमाल रासो, बीसल देव रासो या फिर हमीर रासो। ये उत्तर आप चयन करेंगे। आलाखंड का दूसरा नाम क्या है बताएं जल्दी से। लगभग सभी लोगों को पता है। बोले सर आलाखंड की अगर आप बात करोगे तो आलाखंड का जो दूसरा नाम माना जाता है वो दूसरा नाम है आलाखंड का, क्या नाम है? परमाल रासो या फिर खुमाण रासो। तो आपने चयन किया है कि सर आलाखंड का दूसरा नाम है परमाल रासो, है ना। और आला हम पढ़ते हैं तो रात में जग करके पढ़ते हैं, जग कर, तो जगनिक, है ना। तो जगनिक रचित रासो ग्रंथ है। आलाखंड का दूसरा नाम परमाल रासो है और बीसल देव रासो के रचयिता नरपति नाल हैं। ये बीसल देव रासो के रचयिता तो नरपति नाल हैं, लेकिन दोस्तों ये जो जगनिक हैं, जगनिक ये आलाखंड या परमाल रासो के रचयिता माने जाते हैं, ये भी आपको पता होनी चाहिए, है ना। और दोस्तों खुमाण रासो के रचयिता कौन है? दलपति विजय हैं। और हमीर रासो के रचनाकार सारंगधर हैं। ये कई बार यहां से क्वेश्चन बना है कि दोस्तों खुमाण रासो के रचयिता कौन है, तो आपको बताना दलपति विजय। हमीर रासो के रचयिता कौन है, तो आपको बताना सारंगधर, ठीक है। इनको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, थोड़ा सा जल्दी से बताएंगे कि खड़ी बोली हिंदी में सर्वप्रथम रचना करने वाले कवि का नाम क्या है, नाम बताना है। खड़ी बोली हिंदी में बताना है। जायसी है, अमीर खुसरो है, विद्यापति हैं या फिर भारतेंदु हरिश्चंद्र। खड़ी बोली हिंदी में सर्वप्रथम ये बताएंगे सभी लोग। दस का आंसर चयन करना है और दस में दोस्तों खड़ी बोली हिंदी में सर्वप्रथम रचना करने वाले कवि का नाम क्या है, तो आपने बिल्कुल सही उत्तर बता दिया। बोले सर खड़ी बोली की अगर बात करोगे तो अमीर खुसरो यानी कि उत्तर बी नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। तो यहां पर दोस्तों अपन यहां पर भारतेंदु हरिश्चंद्र दिया, तो ये भारतेंदु युग के माने जाते हैं, है ना, इनके नाम पर भारतेंदु जी का नाम पड़ा, ठीक है, बिल्कुल सही है। जायसी, जायसी की बात करी, ये सूफी काव्यधारा के प्रमुख हैं। विद्यापति के बारे में अपन पढ़ ही चुके हैं। अब थोड़ा सा यहां पर आते हैं कि खड़ी बोली हिंदी में रचना करने वाले जो प्रथम कवि वो अमीर खुसरो हैं, है ना। तोता ए हिंद नाम से चर्चित अमीर खुसरो का जन्म उत्तर प्रदेश के एटा जिले में हुआ था। कभी-कभी इनका जन्म भी पूछा जाता है कि एटा जिले में हुआ था, है ना, पटियाली गांव में हुआ था दोस्तों इनका, और इनका असली नाम था अबुल हसन। अबुल हसन, इसको याद रखेंगे, अबुल हसन है। खालिक बारी, चाह दरवेश, दो सुखने, गजल, हालात कन्हैया, है ना, और नजरान ए हिंदी अमीर खुसरो की प्रमुख रचनाएं हैं। अब आपसे पूछा जाएगा ये हालात कन्हैया ये किसकी रचना है, आप क्या बताओगे? अमीर खुसरो की। खालिक बारी की रचनाकार कौन है? अमीर खुसरो। अबुल हसन की रचनाकार कौन है? अमीर खुसरो, ठीक है। इनको हमें याद रख लेना दोस्तों। एटा, ये निम्न में से बताइए किस दोस्तों कवि का जन्म एटा में हुआ था, तो अमीर खुसरो का हुआ था। तोताए हिंद किसे कहा जाता है? तो अमीर खुसरो को कहा जाता है। ये क्वेश्चन आपको याद करना बहुत अच्छे से, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि दोस्तों परमाल रासो काव्य कृति के कवि का नाम बताइए। परमाल रासो काव्य कृति के कवि का नाम आपको बताना है। आपके चार विकल्प हैं, नल्ल सिंह भाट है, जगनिक हैं, है ना, या फिर दोस्तों हेमचंद्र हैं, या फिर सारंगधर हैं। इसमें से आप चयन करेंगे परमाल रासो काव्य कृति के जो रचनाकार हैं वो कौन है, परमाल रासो काव्य कृति के कवि का नाम। अब ये क्वेश्चन कई बार आया है दोस्तों, परमाल रासो हो या फिर आलाखंड हो, ठीक है। तो इन चीजों को याद रख लेना बहुत अच्छे से कि सर परमाल रासो की अगर बात करोगे तो इसे आलाखंड भी, आलाखंड का दूसरा नाम परमाल रासो है, और परमाल रासो के रचनाकार कौन है? जगनिक माने जाते हैं। तो ये प्रश्न जो है, ये प्रश्न तो सभी को आनी चाहिए, सभी को पता होनी चाहिए, ठीक है। इनको याद रखेंगे दोस्तों। हमीर रासो के रचनाकार माने जाते हैं कौन? सारंगधर, है ना। और दोस्तों यहां पर अपन ने देखा कि हेमचंद्र, इनका हेमचंद्र शब्दानुशासन एक ग्रंथ है, ये भी आपको याद रख लेना। तो हाल आलाखंड इस नाम से प्रसिद्ध रासो काव्य ग्रंथ है, परमाल रासो के रचयिता जगनिक हैं। और इस रासो ग्रंथ में जगनिक ने अपने आश्रयदाता चंदेल शासक परमार्दी देव के दो वीरों, दो वीरों आला एवं उदल की वीरतापूर्व जो है वर्णन किया। और नल्लसिंह भाट ने विजयपाल रासो, विजयपाल रासो ये ग्रंथ लिखा और सारंगधर ने लिखा हमीर रासो, ठीक है। तो अपन ने कई बार पढ़ा था दोस्तों, है ना।
तो कई बार अपन ने क्या पढ़ा था कि जो विजय नल्ल से विजयपाल रासो है वो नल्ल से भाट का है, ये भी आपको याद रख लेना, ठीक है, है ना। खालिक बारी अमीर खुसरो की ही है, है ना। अच्युत चरण तरंगणी स्यो सिर मालती माल, हरि न बनायो सुरसरी की जो इंदन भाल। इस दोहे के रचनाकार को अपन को चयन करना है। इस दोहे के रचनाकार कौन है? अच्युत चरण तरंगिणी स्यो सिर मालती माल और हरिना बनायो सुरसरी की जो इंदव भाल। इस दोहे के रचनाकार आपको चयन करना है। उत्तर क्या हो जाएगा इसका सही, है ना? उत्तर बताना है, सभी लोग बताएंगे और आपका यहां पर बिल्कुल सही हो जाएगा। अच्युत चरण तरंगिणी और शिव सिर मालती माल, हरिना बनायो सुरसरी की जो इंदव भाल। ये पंक्ति किसकी है ये बताना हमें सोनू सिंह जी, मयंक जी। उत्तर हो जाएगा आपका रहीम दास, है ना। आपने बिल्कुल सही बताया ममता जी, महावीर और हेमलता जी, बहुत बढ़िया आंसर। रहीम आपका राइट आंसर हो जाएगा, ये नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा रहीम जी, है ना। अब यहां पर देखो दोस्तों कुछ पंक्ति हैं, जैसे अच्युत चरण तरंगिणी शिव सिर मालती माल, है ना, हरिना बनायो सुरसरी की जो इंदव भाल रहीम दास की। ब्रह्म में ढूंढियो पुरानन गानन, बेदरिया सुनी चौगनी चायन, ये रसखान की मानी जाती है। कहते हैं कि रामचरितमानस को तुलसीदास जी ने रसखान को ही सर्वप्रथम सुनाई थी, तो इनको भी आपको याद रख लेना है, ठीक है, इनको सभी को याद रख लेना है और ये हमेशा पूछे जाते हैं, ठीक है। अब थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं दोस्तों, थोड़ा सा और जो क्वेश्चन है उनको अपन देखते हैं, ये कौन से क्वेश्चन है जो अपन को आज पढ़ना है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर अपना कुछ और पंक्ति दी है, जिन पंक्तियों को भी आपको देखना है कि कत दिखाई कामनी दई दामनी को यह बाह है, है ना, थर थराती सो तन फिरे फर फरात घनमा है, रसलीन की ये पंक्ति है, ठीक है। और वृंदावन बहरत फिरे राधा नंद किशोर, नीरद दामिनी जानी संग बोले डोरे और, ये राम सहाय की मानी जाती है दोस्तों, है ना। इन पंक्तियों को आपको याद कर लेना है, फिर आपको बताना है कि उत्तर क्या हो जाएगा। पंडित चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने, पंडित चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने किसको पुरानी हिंदी का प्रथम कवि स्वीकार किया है? दोस्तों आपको पता है कि अपभ्रंश को पुरानी हिंदी कहा था, है ना, इन्हीं ने कहा था, चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने अपभ्रंश को पुरानी हिंदी इन्होंने नाम दिया था, है ना। और साहित्यिक अपभ्रंश को पुरानी हिंदी नाम दिया था किसने? साहित्यिक अपभ्रंश को पुरानी हिंदी नाम दिया था चंद्र रामचंद्र शुक्ल ने, और अपभ्रंश को पुरानी हिंदी हिंदी नाम दिया था चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने। लेकिन आपसे क्वेश्चन पूछा गया, आपसे पूछा गया कि पंडित चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने किसको पुरानी हिंदी का प्रथम कवि स्वीकार किया, तो आपने यहां पर चार विकल्प हैं, है ना।
और चार विकल्प में से आपने चयन किया है कि सर चंद पुरानी हिंदी का प्रथम कवि स्वीकार किया है तो वो किया है राजा मुंज को। राजा मुंज को किया है गुलेरी जी ने, है ना, ये भी आपको याद रख लेना दोस्तों। सरहपाद को किया है राहुल सांकृत्यायन ने हिंदी का प्रथम कवि। और स्वयंभू को किया है दोस्तों, किसने किया है? स्वयंभू को किया है रामकुमार वर्मा ने, ठीक है। तो कभी आपसे पूछा जाए कि रामकुमार वर्मा ने हिंदी का प्रथम कवि किसे माना, तो स्वयंभू को, है ना। राहुल सांकृत्यायन ने किसे माना, तो सरहपा को। चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने किसे माना, तो दोस्तों राजा मुंज को। ये भी आपको याद रख लेना, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं, राजा मुंज को पंडित चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने पुरानी हिंदी का प्रथम कवि माना और तथा दसवीं शताब्दी के अंतिम चरण को हिंदी साहित्य के प्रारंभिक चरण के रूप में स्वीकार किया। और दोस्तों ज्ञातव्य है कि चंद्रधर शर्मा गुलेरी कहानीकार थे, उसने कहा था बुद्धू का कांटा और सुखमय जीवन। गुलेरी द्वारा लिखी गई श्रेष्ठ कहानियां हैं और उसने कहा था कहानी 1915 में सरस्वती पत्रिका में प्रकाशित हुई थी। इसको आपको याद रख लेना है, है ना, ये सभी लोगों को याद करना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, है ना, निम्नलिखित लेखकों को रचनाओं के साथ सुमेलित कीजिए। अब इनको सुमेलित करना है दोस्तों, है ना। विजय सिंह सेन सूरी ये किसके रचनाकार हैं, नरपति नाल ये किसके हैं, शालिभद्र सूरी की कौन सी रचना है और दोस्तों आसगु की कौन सी रचना है। तो यहाँ पर अपन देखते हैं कि दोस्तों विजय सेन सूरी की रेवंतगिरी रास ये तो सही है, है ना। नरपति नाल की बीसल देव रासो, शालिभद्र सूरी की भरतेश्वर बाहुबली रास और दोस्तों आसगु की आसगु की चंदन वाला रास, ठीक है। इनको हमें याद करना, अपन ने याद किया कि विजय सेन सूरी रेवंतगिरी, है ना, अपन को रेवंत गिरी, गिरी मतलब पर्वत, और पर्वत को क्या करना है, विजय करना, तो विजय सेन सूरी रेवंत गिरी। नरपति नाल, बोले नरपति हैं, बोले सर बीस है ना, बीसल नरपति, तो बीस नरपति इनको याद रख लेना है, ठीक है। और दोस्तों ये शालिभद्र सूरी भरतेश्वर बाहुबली रास इनकी रचना मानी जाती है और आसगु कवि की रचना है चंदन वाला रास, है ना। बोले चंदन की आस, जब अपन मंदिर जाते हैं तो अपन को चंदन की आस होती है, तो इस प्रकार से चंदन वाला रास के रचनाकार आसगु हो जाते हैं, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर कुछ और रचनाएं यहाँ पर दी हैं, जैसे अपन ने देखी कि विजय सेन सूरी की रेवंतगिरी रास, नरपति नाल की बीसल देव रासो, शालिभद्र सूरी की भरतेश्वर बाहुबली रास, है ना। आसगु ये चंदनवाला की और डोम्बिपा की रचना है योगचर्या, डोम्बिपा, ये डोम्बिपा की याद रखेंगे, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जाता, हालात कन्हैया किसकी रचना है। बढ़िया क्वेश्चन है, सभी लोग आराम से इसको बता सकते हैं। हालात कन्हैया किसकी रचना मानी जाती है? पूरन भगत की, है ना, विद्यापति की, अमीर खुसरो या इनमें से कोई नहीं। ये बताओ हालात कन्हैया किसकी रचना है।
और अपन पहले भी इसको पढ़ चुके हैं दोस्तों कि हालात कन्हैया, हालात कन्हैया, है ना। बोले सर हालात कन्हैया के रचनाकार जो माने जाते हैं वो माने जाते हैं कौन? अमीर खुसरो। अमीर खुसरो बताया सभी लोगों ने, कल्पना जी, तनु जी, हर्षिता जी, बहुत बढ़िया आंसर। हालात कन्हैया, हालात कन्हैया ये अपन पढ़ चुके हैं। अमीर खुसरो, इनका वास्तविक नाम था अबुल हसन, है ना। उत्तर प्रदेश के एटा जिले में पटियाली गांव में 1225 ईस्वी में जन्मे अमीर खुसरो को खड़ी बोली हिंदी का प्रथम कवि माना जाता है, पहला कवि माना जाता है, है ना। खालिक बारी और दो सुखने, है ना, खुसरो की पहेलियां या फिर दोस्तों हालात कन्हैया, मुकरियां तथा गजल अमीर खुसरो की प्रमुख रचनाएं मानी जाती हैं। एक क्वेश्चन अभी पूछा गया था दोस्तों, एक क्वेश्चन पूछा गया था, कौन सा पूछा गया था? एक क्वेश्चन पूछा गया था कि भारतेंदु युग में जो मुकरियां लिखी थी या नई मुकरियों, नई मुकरियों के लेखक कौन है, नई मुकरियां के लेखक कौन है, तो उसका उत्तर होना था क्या? भारतेंदु। नई मुकरियां के लेखक माने जाते भारतेंदु, लेकिन जो मुकरियां और पहेलियां लिखी हैं वो किसने लिखी हैं? अमीर खुसरो ने। तो यहाँ पर बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो गए थे कि मुकरियां तो अमीर खुसरो ने लिखी हैं, है ना, और नई मुकरियां कौन ने लिखी हैं? नई मुकरियां वो लिखी हैं दोस्तों अपने भारतेंदु जी ने, ठीक है। फिर अपना क्वेश्चन आता है कि आदिकाल में किन ग्रंथों की प्रधानता रही, है ना, किन ग्रंथों की प्रधानता रही? वीर ग्रंथ की, साखी, रासो या फिर सूफी ग्रंथ की। प्रधानता बताना है कि आदिकाल में किन ग्रंथों की प्रधानता रही। अब देखो कौन कौन सही बताता है, यहाँ पर चार विकल्प हैं, है ना। हाँ, नए जमाने की मुकरियां, दारसू जी, वेरी गुड। तो आदिकाल में किन ग्रंथियों, किन ग्रंथों की प्रधानता रही, ये हमें चयन करना है। वीर ग्रंथों की, रासो ग्रंथों की, सूफी या फिर साखी ग्रंथों की। तो आपने क्या चयन किया है, क्या चयन किया जल्दी से बताएं। आपका राइट आंसर चला जाता है, क्या चला जाता है? कुछ लोग ए बता रहे हैं, है ना, कुछ लोग सी बता रहे हैं। यहाँ पर बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो गए। ऐसे क्वेश्चन सरल होते हैं लेकिन कंफ्यूज होते हैं दोस्तों। वीर ग्रंथ नहीं, वीर ग्रंथों की प्रधानता नहीं रही, रासो ग्रंथों की प्रधानता रही है, रासो, है ना। तो यहाँ पर आप कंफ्यूज नहीं होना कभी भी। आदि काल में किन ग्रंथों की प्रधानता रही आपसे पूछा जाए तो आपको रासो ग्रंथ की लगाना है, है ना। रासो ग्रंथ यानी कि आपका सी उत्तर यहाँ पर सही होगा, सी नंबर सही होगा, इसमें कंफ्यूज होने की बात नहीं है, है ना, इसको याद रख लेना। अब यहाँ पर आते हैं, थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन है कि आदिकाल में रासो ग्रंथों की प्रधानता रही। इन्हीं रासो ग्रंथों के आधार पर आचार्य शुक्ल ने इस काल का नाम आदिकाल, है ना, आदिकाल इस काल की प्रसिद्ध रासो ग्रंथ इस प्रकार है, पृथ्वीराज रासो, खुमाण रासो, बीसल देव रासो, परमाल रासो, ठीक है। तो रामचंद्र शुक्ल ने इसका नाम तो वीर गाथा काल दिया था, रामचंद्र शुक्ल ने, है ना, वीर गाथा काल नाम दिया था। फिर आदिकाल जो नाम दिया था, है ना, जो आदिकाल नाम दिया था वो हजारी प्रसाद द्विवेदी ने दिया था, है ना। तो यहां पर याद रख लेना दोस्तों, इन्होंने बारह वीर रस प्रधान रचनाएं रची गई। अगर रस प्रधान होती किस किस रस प्रधान रची गई, तो वीर रस प्रधान रची गई, है ना। लेकिन रासों रासो ग्रंथों की प्रधानता मिलती है, ये भी आपको याद रख लेना है, ठीक है। अब यहां पर आते हैं दोस्तों, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार चौदहवीं चौदहवीं पंद्रहवीं शताब्दी के हिंदुओं हिंदुओं मुसलमानों, सामंतों, शहरों, सेना के सिपाहियों और लड़ाइयों का जीवंत और यथार्थ वर्णन किस कृति में हुआ है, किस कृति में? बहुत बढ़िया प्रश्न है यहाँ पर, है ना। और सत्रह का आंसर सभी को चयन करना है। उत्तर आपको बताना हमीर काव्य, कीर्ति पताका, कीर्ति कौमुदी या फिर कीर्ति लता। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार चौदहवीं पंद्रहवीं शताब्दी के हिंदुओं, मुसलमानों, सामंतों, शहरों, सेनापति, सेना के सिपाहियों, लड़ाइयों का जीवंत और यथार्थ वर्णन किस कृति में मिलता है, ये आप बताओगे। तो यहां पर दोस्तों सत्रह का आंसर है, तो बहुत सारे लोग कंफ्यूज, लेकिन उत्तर चला जाता है आपका कीर्ति लता। कीर्ति लता में मिलता है दोस्तों, है ना। ये याद रख लेना, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार चौदहवीं पंद्रहवीं शताब्दी के हिंदुओं में मुसलमान सामंतों, शहरों, सेना के सिपाहियों और लड़ाइयों का जो जीवंत वर्णन मिलता है वो मिलता है कीर्ति लता में। ये आपको याद रख लेना है, ठीक है। इसको अपन को याद रख लेना है दोस्तों। और ये कीर्ति लता किसकी रचना थी? विद्यापति की थी, विद्यापति की थी, है ना। तो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार चौदहवीं एवं पंद्रहवीं शताब्दी के मुसलमानों, सामंतों, शहरों, सेना के सिपाहियों और लड़ाइयों का जीवंत और यथार्थ वर्णन विद्यापति की कीर्ति लता में मिलता है। ये बहुत ही बढ़िया प्रश्न है, इसको दोस्तों अच्छे से याद रख लेना कि आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार चौदहवीं पंद्रहवीं शताब्दी के हिंदुओं, मुसलमानों, सामंतों और सेना के सिपाहियों और लड़ाइयों का दोस्तों जीवंत जो यथार्थ वर्णन मिलता है वो कीर्ति लता में मिलता है, है ना। और अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, अगला जो आपका क्वेश्चन है कि राहुल जी ने हिंदी भाषा का प्रथम कवि किससे स्वीकार किया, ठीक है। राहुल सांकृत्यायन के बारे में अपन पढ़ते हैं, पंडित राहुल सांकृत्यायन। तो दोस्तों इन्होंने किसे स्वीकार किया? पुष्पदंत को, हेमचंद्र को, विद्यापति को या फिर सरहपा को। राहुल जी ने हिंदी का प्रथम कवि, है ना, तो अपन ने पढ़ा था राहुल सर, कैसा पढ़ा था? राहुल सर, तो राहुल से राहुल सांकृत्यायन और सर से सरहपा, है ना, नॉर्मल क्वेश्चन था सरहपा, है ना। तो यहां पर राहुल जी ने हिंदी भाषा का प्रथम कवि किसे स्वीकार किया था? तो वो किया था किसे? सरहपा को। सरहपा को किया था। तो उत्तर आपका कहाँ चला जाता है? सी नंबर, है ना। और ये प्रथम सिद्ध कवि भी माने जाते हैं दोस्तों, प्रथम सिद्ध माने जाते हैं सरहपा। सिद्धों की संख्या चौरासी, ये भी आपको पता है, ठीक है। अब यहां पर आते हैं दोस्तों, राहुल सांकृत्यायन ने सातवीं सातवीं शताब्दी के सिद्ध कवि सरहपा को हिंदी का पहला कवि माना। ये दोस्तों आठवीं सदी के माने जाते हैं, है ना, सातवीं आठवीं सदी के, ठीक है। तो राहुल सांकृत्यायन आठवीं शताब्दी के थे और दोस्तों सरहपा को हिंदी का पहला कवि माना। वो सरहपा चौरासी सिद्धों में से थे। और डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त ने अपने ग्रंथ हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास में शालिभद्र सूरी को हिंदी का प्रथम कवि तथा इनकी रचना भरतेश्वर बाहुबली रास को हिंदी की प्रथम रचना माना। डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी ने पुष्पदंत को, है ना, और गुलेरी जी ने कवि मुंज को और रामकुमार वर्मा ने स्वयंभू को हिंदी का कवि माना। अब यहां से सारी चीजें क्लियर हो जाती हैं। क्या क्या क्लियर हो जाती हैं दोस्तों कि सरहपाद चौरासी सिद्धियों में से एक थे, है ना, ये क्लियर हो गया। राहुल सांकृत्यायन ने किसे हिंदी का प्रथम कवि माना? बोले सर सरहपा को, ठीक है। अब आपसे पूछा जाएगा कि गणपति चंद्रगुप्त ने किसे माना? तो शालिभद्र सूरी को, ठीक है, ये आपका क्लियर। और दोस्तों है ना, इनकी जो रचना थी भरतेश्वर बाहुबली रास, इसे हिंदी की प्रथम रचना माना गणपति चंद्रगुप्त ने, ठीक है। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने किसे माना? तो पुष्पदंत को माना, ठीक है। गुलेरी जी ने माना किसे? मुंज को माना। रामकुमार वर्मा ने किसे माना? स्वयंभू को माना। ये आपको याद रख लेना है, ठीक है, ये आप सभी लोग याद रखेंगे स्वयंभू। और अगला क्वेश्चन है दोस्तों, यहां पर आपसे पूछा जाता है कि बीसल देव रासों में किस शैली का प्रयोग किया गया। शैली आपको चयन करना है, शैली श्रृंगारिक शैली, आख्यान, गेय या फिर प्रबंध शैली। तो बीसल देव रासों में किस शैली का प्रयोग किया गया? बढ़िया प्रश्न है। श्रृंगारिक शैली, गेय शैली या फिर आख्यान या फिर प्रबंध शैली। शैली पूछा गया दोस्तों, शैली पूछा गया, इसलिए शैली ही बताना है। तो यहां पर बीसल देव रासों की बात हो रही है और रासों में आपने बिल्कुल सही चयन करना है। दारसू जी, हर्षिता, लवली जी, उत्तर चला जाता है आपका गे। क्या हो जाता है? गे आपका सही हो जाता है, सी नंबर आपका सही हो जाता है। बीसल देव रासों में किस शैली का प्रयोग किया गया? तो गे शैली का प्रयोग किया गया, ठीक है। और आंसर क्या हो जाता है आपका? सी नंबर हो जाता है, ठीक है, बहुत बढ़िया। बीसल देव रासों की रचना संवत 1212 में नरपति नाल ने की थी और इस काव्य के चरित नायक विग्रहराज विग्रहराज चतुर्थ थे, है ना। और अन्य रासों की भांति बीसल देव रासो वीर रस वीर काव्य ना होकर के ये ब्रह काव्य था दोस्तों, है ना, जिसका मूल रूप क्या था, गेय काव्य, है ना, ये गेय काव्य में माना जाता है। फिर अगला क्वेश्चन आपको चयन करना है कि जय मयंक जस चंद्रिका के रचयिता कौन है। जय मयंक जस चंद्रिका कई बार पूछी गई दोस्तों, इसको याद कर लेना। सभी लोग वीडियो को एक बार लाइक जरूर कर देना और अपने मित्रों तक शेयर करना कि एक नई सीरीज का दोस्तों अपन ने यहाँ पर चालू की है। इस नई सीरीज के दौरान आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है। जिन भी साथियों को एडमिशन लेना है वो साथी एडमिशन जरूर ले लें, है ना। ऐप में आपको विस्तृत अध्ययन पढ़ने को मिलेगा, टॉपिक वाइज टेस्ट भी वहां पर आपको मिलने वाले हैं, है ना, और हिंदी व्याकरण भी आपको वहां पर मिलेगी, लाइव क्लास भी वहां पर शाम को साढ़े पांच बजे आपको मिलेगी, ठीक है। तो यहां पर दोस्तों जय मयंक जस चंद्रिका की बात हुई है तो बोले सर जय मयंक जस चंद्रिका के जो रचनाकार माने जाते हैं वो माने जाते हैं कौन, मधुकर कवि। कौन माने जाते हैं, मधुकर कवि, है ना। और एक रचना जयचंद प्रकाश भी है। जयचंद प्रकाश के कौन माने जाते हैं, भट्ट केदार। जयचंद प्रकाश के भट्ट केदार और दोस्तों जय मयंक जस चंद्रिका के मधुकर कवि, है ना। ये क्वेश्चन दोनों रचनाएं पूछी जाती हैं, इसलिए याद कर लेना कि हिंदी साहित्य की आदिकालीन रचना जय मयंक जस चंद्रिका के रचनाकार मधुकर कवि हैं और जय जयचंद प्रकाश के रचनाकार भट्ट केदार माने जाते हैं। बीसल देव रासो के रचयिता तो आपको याद हो गया है ना दोस्तों, नरपति नाल और विजयपाल रासो के रचनाकार नल्ल सिंह माने जाते हैं, नल्ल सिंह भाट, इनको हम याद रखेंगे, ठीक है। फिर दोस्तों बढ़ते हैं थोड़ा सा और आगे आते हैं, यहां पर आते हैं, यहां पर आपको क्वेश्चन यहां पर सुमेलित करना है अपन को, यहां पर सुमेलित करिएगा थोड़ा सा, सूची एक को सूची दो से मिलान कर लेना। ये क्वेश्चन तो आपको रट जाना चाहिए, इन क्वेश्चन को भूलना नहीं है। बीसल देव रासो, पृथ्वीराज रासो, परमाल रासो और खुमाण रासो। तो बीसल देव रासो के नॉर्मल सा क्वेश्चन है आपको, बोले सर है ना क्या है, नरपति, बोले सर बीस नहीं होते तो बीस नहीं होते तो कौन नहीं होते, नरपति, तो ना नरपति नाल, ठीक है। पृथ्वीराज रासो, पृथ्वीराज रासो बोले सर चंद्रबरदाई में लगा दो, लगा दिया मैंने, है ना। परमाल रासो, परमाल रासो, तो परमाल रासो के रचनाकार कौन हो जाएंगे, जगनिक हो जाएंगे। खुमाण रासो, खुमाण रासो के रचयिता कौन है, तो आपने लगाया दलपति विजय, है ना। खुमाण रासो दलपति विजय, इनको हम याद रखेंगे, ठीक है। बीसल देव रासो के नरपति नाल, पृथ्वीराज रासो के चंद्रबरदाई, परमाल रासो के जगनिक और खुमाण रासो के दलपति विजय, ठीक है, करेक्ट। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन में हम देखेंगे दोस्तों कि आदिकालीन रासो काव्य परंपरा में बीसल देव रासो के रचयिता नरपति नाल, है ना, पृथ्वीराज रासो के चंद्रबरदाई, ये तो आपको दोस्तों रटे हैं। और पर आलाखंड का दूसरा नाम क्या है, परमाल रासो, ये क्वेश्चन भी कई बार आया है, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन आपको बताना भविष्यत कहा कि रचनाकार कौन है। ये कई बार मैंने आपको याद करवाया है कि भविष्य में हमें क्या करना है, धन का संचय करना है। सभी लोग भविष्य के लिए धन का संचय करते हैं, तो भविष्यत कहा कि रचनाकार कौन हो जाएंगे, कौन हो जाएंगे, पुष्पदंत होंगे, स्वयंभू होंगे, धनपाल होंगे या फिर सरहपा होंगे।
तो बताओ जल्दी से, भविष्यत कहा के रचनाकार कौन है? भविष्यत कहा के रचनाकार कौन है? तो बोले सर भविष्यत कहा अगर आपने पूछा है तो लगा दो टिक, लगा दो टिक धनपाल में, लगा दो टिक धनपाल में। भविष्यत कहा पूछ लिया तो लगा दो टिक धनपाल में, है ना, क्योंकि भविष्य के लिए धन का संचय, तो धनपाल आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। भविष्यत कहा हिंदी साहित्य के आदिकाल के अपभ्रंश भाषा के कवि धनपाल की रचना है। और पयुम चरियु, रिठलयमी चरियु, है ना, नाग कुमार चरियु अपभ्रंश का कवि, अपभ्रंश भाषा के महाकवि स्वयंभू की रचनाएं हैं। महापुराण पुष्पदंत की रचना है और इस महापुराण में दोस्तों तिरसठ सलाह पुरुषों का इसमें वर्णन मिलता है महापुराण में, है ना। पुष्पदंत ने को अभिमान मेरू भी कहा जाता है, आपने पढ़ा होगा, है ना। और दोहा कोश सिद्ध योगी सरहपा की रचना है और दोस्तों सरहपा को राहुल सांकृत्यायन ने हिंदी का प्रथम कवि माना। तो यहां से आपके बहुत सारे क्वेश्चन क्लियर होते हैं, लगभग चार पांच, कि भविष्यत कहा धनपाल की रचना है, पयुम चरियु राम काव्य पर आधारित महाकाव्य है स्वयंभू का, रिठलयमी चरियु भी इनकी रचना है, नांग कुमार चरियु भी इनकी रचना है स्वयंभू की, और स्वयंभू को राम कुमार वर्मा ने हिंदी का प्रथम कवि माना, है ना। ये भी आपको याद रख लेना दोस्तों। पुष्पदंत को हजारी प्रसाद द्विवेदी ने माना और महापुराण के रचयिता कौन है? तो पुष्पदंत हैं। इनको भी हमें याद रख लेना है, पुष्पदंत के बारे में भी याद रख लेना, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि पृथ्वीराज रासो महाकाव्य के रचयिता कौन है? आसान क्वेश्चन, सभी लोग बताएंगे, है ना। उत्तर क्या हो जाएगा इसका? पृथ्वीराज रासो महाकाव्य के रचयिता कौन है? बोले सर इतना सरल क्वेश्चन पूछ लिया तो उत्तर चला जाता है, किसकी ओर चला जाता है? चला जाता है दोस्तों चंद्रबरदाई की ओर, है ना। ये प्रथम महाकाव्य माना जाता है दोस्तों हिंदी का, हिंदी का महाकाव्य माना जाता है पृथ्वीराज रासो, इनको भी हमें याद रख लेना, है ना। ये आदिकालीन वो कृति है दोस्तों जिसे छंदों का अजायब घर कहा जाता है, है ना। ये भी आपको याद रख लेना। जैसे हम भक्ति काल में रामचंद्रिका को छंदों का अजायब घर कहते हैं, वैसे ही पृथ्वीराज रासो को भी छंदों का अजायब घर कहा जाता है, है ना। छप्पयों का राजा चंद्रबरदाई को कहा जाता है, लेकिन दोस्तों ये आपका बी नंबर बिल्कुल सही है। पृथ्वीराज रासो के रचयिता दोस्तों कौन है? चंद्रबरदाई माने जाते हैं और चंद्रबरदाई थे, जबकि हेमचंद्र ने काव्य अनुशासन लिखा और परमाल की दोस्तों रचना जगनिक ने और अमीर खुसरो की रचनाएं कौन कौन सी हैं? खालक बारी, खुसरो की पहेलियां, मुकरियां, दो सुकने गजल, कव्वाली, ये मानी जाती हैं, ठीक है। तो इनको याद रख लेंगे, ये शब्दानुशासन माना जाता है, शब्दानुशासन, है ना, इनको याद रखेंगे हेमचंद्र, ठीक है। विद्यापति ने कुल कितने ग्रंथों की रचना की है? विद्यापति ने, अब यहाँ क्वेश्चन आपसे पूछ लिया गया दोस्तों, ये विद्यापति का पूछा जाता है, कुल ग्रंथों को मैंने कई बार आपको बताया है, है ना। क्या बताया? बोले सर विद्यापति ने कितने ग्रंथों की रचना की थी? चौदह नहीं, चौदह नहीं हरिओम जी, विद्यापति ने सोलह ग्रंथों की रचना की थी। कितने ग्रंथों की? सोलह ग्रंथों की रचना की थी। तेरह इनकी जो रचनाएं थी दोस्तों, वो तेरह रचनाएं थी किसमें? संस्कृत में, और तेरह रचनाएं किसमें थी दोस्तों? विद्यापति ने कुल कितने ग्रंथों की रचना की? तो वो की कितने? सोलह ग्रंथों की, ठीक है। सोलह में इनकी तेरह कौन सी थी दोस्तों? तेरह थी संस्कृत में, दो इनकी अवहट्ट में थी और एक जो पदावली थी इनकी वो मैथिली में थी, है ना। तो इस प्रकार से इनकी कुल रचनाएं कितनी थी? सोलह थी। किसकी? विद्यापति की, ठीक है, इनको याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, बंगाल के शासक, है ना, शिवसिंह के आश्रय में रहते थे, ये शिवसिंह के आश्रय में रहते थे विद्यापति, है ना, ये याद रख लेंगे। और दोस्तों कुल सोलह ग्रंथों की रचना की, इन्हें मैथिल कोकिल भी कहा जाता है और इनकी प्रमुख रचनाएं कीर्तिलता, कीर्ति पताका, पदावली मानी जाती है, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि श्रृंगार काव्य है तो कौन सा है? हाँ हाँ, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया विजय राज जी। पुष्पदंत को शिवसिंह सेंगर ने माना और अब्दुल रहमान को माना हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। वेरी गुड, ये बिल्कुल सही तथ्य याद दिलाया आपने कि पुष्पदंत को शिवसिंह सेंगर ने माना है। बहुत बढ़िया। पुष्प या पुंड इन्हें कहा जाता है, पुष्प या पुंड, है ना, पुष्प या पुंड कहा था तो कई विद्वानों ने पुष्प या पुंड को पुष्पदंत ही माना है। तो पुष्पदंत को ये आप लोग सुधार लेना एक क्वेश्चन कि पुष्पदंत को शिवसिंह सेंगर ने माना, ये बिल्कुल सही है, है ना। और अब्दुल रहमान को माना है हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। इस क्वेश्चन को आप बिल्कुल बहुत बढ़िया राज जी, है ना। तो ये पुष्प या पुंड जिसे कहा जाता है उन्हें पुष्पदंत ही माना जाता है, है ना। तो ये पुष्पदंत याद रख लेना और हजारी प्रसाद द्विवेदी ने माना अब्दुल रहमान को, ठीक है। श्रृंगार काव्य है तो कौन सा है दोस्तों? श्रृंगार काव्य बताना है, पच्चीस का आंसर, बहुत बढ़िया, है ना। तो श्रृंगार काव्य अपन ने पढ़ा था सर बीसल देव रासो है, बीसल देव रासो, यानी कि ये नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ये आपका बहुत बढ़िया, है ना। तो सभी को धन्यवाद दोस्तों। आज की क्लास में अपना एक डाउट था कि पुष्पदंत को किसने माना और अब्दुल रहमान को किसने माना, ठीक है। तो वो आप लोग क्लियर कर लेना। जैसे पुष्प या पुंड कहा जाता है, है ना, पुष्प या पुंड कहा जाता है उन्हें पुष्पदंत कहा जाता है, कई विद्वानों ने उन्हें पुष्पदंत कहा है, है ना, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। तो पुष्प या पुंड या पुष्पदंत, तो वो दोस्तों शिवसिंह सेंगर ने माना और हजारी प्रसाद द्विवेदी ने माना अब्दुल रहमान को, ठीक है। और अब्दुल रहमान की अपन ने जो रचना पढ़ी थी संदेश रासक, संदेश रासक पढ़ी थी, वो ही है दोस्तों जिसे आदिकाल का मेघदूत कहा जाता है, इनको आप याद कर लेना, ठीक है। तो इसी प्रकार से अपन आगे बढ़ते रहेंगे, डाउट भी बहुत सारे जितने भी रहेंगे उनको क्लियर करेंगे, ठीक है। तो दोस्तों सभी लोग लाइक करें। जिन भी साथियों ने अभी तक दोस्तों ये रात्रि नौ बजे रोज अपनी ये कक्षा होती है, अभी तक अगर आपने self study classes app download नहीं किया है तो उस ऐप को आप डाउनलोड कर लेना, है ना, ऐप को जरूर डाउनलोड कर लेना, बहुत बढ़िया, ठीक है। और दोस्तों दस तारीख को अपना एक टेस्ट प्रतियोगिता है, उस टेस्ट प्रतियोगिता में आपको जरूर शामिल होना है। और जिन सा, जिन साथियों को दोस्तों कोर्स में एडमिशन लेना है, कोर्स में जिनको एडमिशन लेना है वो एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है, और दोस्तों पढ़ सकते हैं, बहुत बढ़िया।
बिल्कुल सही कार्तिकेय जी, है ना। तो इसी प्रकार से आप भी कुछ हेल्प बीच बीच में करते रहेंगे तो ये मजा आएगा, अपनी पढ़ने में भी अच्छा लगेगा, है ना। कुछ चीजें जो प्रेजेंट टाइम है वो याद नहीं आती, है ना, और आप लोग भी इसी प्रकार से अगर मदद करेंगे तो अपन बहुत सारे डाउट भी अपने क्लियर होते हैं। जब आप बोलते हैं तो वो चीज़ भी हमें माइंड में आ जाती कि हाँ ये वाला सही है, ठीक है, बहुत बढ़िया, है ना। रोहित जी और गीतिका, दारसू, अर्शदीप जी, सभी को धन्यवाद। पूजा जी, आयुष जी, बिल्कुल नाम ले ले रहे हैं, और आशु, आशा जी, मेहरा और मनीषा जी, ममता, सरोज जी, बहुत बढ़िया, राजेश, पूजा जी, अमन जी, लालदास, संतोष जी, आलोक जी, कुरैशी जी और गीता जी, लोकेश जी, मोहित जी, उदय यादव जी, आशा जी, है ना, ठीक है, रोहित जी, उदय जी, लालदास जी, कृष्णा, अमन जी, भारत मिश्र जी, ठीक है, भरत मिश्र जी, भगत जी, मंजू जी, अर्शदीप, इंदू जी, बहुत बढ़िया, है ना, ममता और अर्शदीप, पूजा, कल्पना जी, प्रमोद जी, सभी को धन्यवाद, है ना। बिल्कुल लाइक सभी लोग कर देना। आयुष जी, गीता रानी, बिमलेश, रीता, अर्चना, रोहित जी, पुष्पेंद्र जी और प्रशांत जी, जसवंत, सीमा जी, रोहित जी, ठीक है, लवकुश जी, नमन और नीतू जी, सोलंकी, अमन जी, सुनील जी, डॉक्टर वंदना जी, कुशल परिवर्तन, आकाश जी, प्रदीप जी और अर्चना जी, गणपत जी, कुरैशी जी, बहुत बढ़िया कुरैशी जी, उदय जी, अनिकेत, भारत जी, दिनेश जी, सरोज जी, हरजेश जी, कुमारी हेमा जी, नरेश जी, प्रमोद जी, अलका जी, अंश जी, ममता जी, सभी को धन्यवाद। मंजू जी बहुत बढ़िया, है ना। और इसी प्रकार से अध्ययन करते रहें। जिन भी साथियों को ऐप डाउनलोड अगर अभी तक नहीं किया है तो ये प्ले स्टोर में आप सर्च कर लेना दोस्तों, है ना। अर्चना, राजकौर जी, अंश यादव, ये आपको Self Study Classes डाउनलोड करना है। विश्वास मलिक जी, और दोस्तों इसमें आपको जिसको भी एडमिशन लेना है, उदय यादव जी विस्तृत पढ़ना है, है ना, वो भी पढ़ना है, ठीक है, ठीक है। शैलेंद्र जी, सिद्धों की भाषा में शून्य का पूरक माना जाता है ज्ञान, ज्ञान माना जाता है ना। रजनीश जी, नरेश, आस्था, दारसू, प्रदीप जी, धन्यवाद। अमन जी, बहुत बढ़िया। तो सभी को धन्यवाद दोस्तों, आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। इसके बाद 10 बजे एक क्लास होगी एग्जाम पर, एग्जाम पर चैनल में, है ना, उसमें आप पढ़ सकते हो, उसमें अध्ययन कर सकते हो, ठीक है। सभी को धन्यवाद, जय हिंद। और रोज रात्रि 8 बजे एक दोस्तों हिंदी व्याकरण की रिकॉर्डेड वीडियो भी आप तक प्रेषित की जाती है, उस वीडियो को भी आप देख सकते हो, अध्ययन कर सकते हो Self Study Classes पर, ठीक है, 8 बजे, तो उसको भी आप कर सकते हो रात्रि 8 बजे, ठीक है। सभी को धन्यवाद, जय हिंद।